अज़ा रहे हैं बजार हम मतलब मैं और रानी अभी हम आटो का इंतजार कर रहे हैं और अब आटो आ गया आगे फाटक है इसलिए यहां पर अभी जाम लगा हुआ है तो अभी हम पहुंच चुके हैं पोस्ट ऑफिस हमें यहां पर कुछ काम है यह हमारा दल सिंग से राए स्टेशन और अब हम जा रहे हैं गौर्मेंट हॉस्पिटल दूसरा रास्ता भी है बाई रोड बट वो ज्यादा लंबा पड़ेगा रास्ता तो इसलिए हम यहां से स्टेशन में के स्टेशन के अंदर आगे और यहां से श्रक्ट बारके हम इसे नहीं करना चाहिए बट क्या करें हम इंडियां से फिल्हाल अभी कोई ट्रेन नहीं है तो इसे हम मुह से क्रॉस कर रही है तो यह है नमारा शॉटकर आज अब बहुत दूर्या मुस्पिटल अब ही बहुत दूर्या मुस्पिटल इस अधिन अभी दस-फंद्रा मिनट पैदा लॉट चलना पड़ेगा उसके बाद होस्पिटल आएगा यहां पर दूर्पनी है स्कूल सेंट केवियर पबलिक स्कूल मैंने तो आज पहली बार देखा है नाम सुना था इस रोड पे इतने होस्पिटल एतने क्लीनिक है और बीड है होस्पिटल में अब देखो हमारा नंबर का बात है हमें थोड़ा और जल्दी निकलना चाहिए था सुबेब अब काम होगे हमारा हम हॉस्पिटल से बाहर आ गए अब कल हमें दुबारा आना है हॉस्पिटल धूप देखके ना मन नी करता बाहर निकलने का इतने तेज धूप होती है ना रानी यह बला ठीक है ना इतने अच्छा अच्छा आईटा में अमन करता भी घरीड़े तो फाइनली इतने धूप में तबते हुए जलती हुए हम अपने घर पापिस पहुच ही गए और अब हम आराम करेंगे और अब शाम हो चुकी है और मैं कर रही हूं किसी का इंतजार क्योंकि कोई दिली से आने वाला है आगया वेटा आगया इसका नाम है अरीन यह आया है बिली से यह शेहरी लड़का है और यह है हमारी अम्मा जी हेई अविवन गुट मॉर्निंग हम नेक्स डे फिर हॉस्पिटल आ गए है क्योंकि हमें थोड़ा सा और काम था तो आज होगा मेरा चेक अप होता है क्या था हेरेपॉट में जानी ने तो दवाईया ले ली है उसका काम हो गया बमें इंताजार कर यहां पर बैठके ए हां- हां- यह राणी मेरा बाहर कप से इंताजार कर दिया अदे से कैसा लग रहा है हाँ पैठके यह पेड़ों की चाहों में यह कर्मी के मौसम में थंदी थंदी हावा जब चलती है तो मजा ही अलग होता है कुछ दूर चलने के बाद हमें गुलगप्पे वाले अंकल दिखाई दे और जब गुलगप्पे दिखाई दे और हम इग्नोर करके निकल जाए ऐसे कैसे हो सकता है और आज मौसम भी अच्छा था धूप के साथ साथ चाहों और ठंडी ठंडी हावा भी चल रही थी यह दिख कितना अच्छा लग रहा है ना है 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 फिर इतनी भीड अभी ट्रेन यहां से क्रॉस हुई है तो इसलिए भी जाम लगा हुआ है और यह फाट्टा का भी गिरा हुआ है तो अब हमें यह इसके नीचे से हमने क्रॉस किया बड़ा मज़ा आया देखो कितने आगे तक भीड लगी हुई है है ना है अब इंततार करेंगे इस भीड के गुजरने का फिर हम आटो लेके अपने घर पहुंच जाएंगे तो इसी के साजा मेल लेती हुँ इस वीडियो का एंड तो क्या बड़ा पहुंच जाएंगे बुलू मैं समझ में नहीं आ रहा हाँ तो आप लोग मेरे चनल पर अगर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेर कीजिए बाबाई